और कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ काफ़ी अच्छे होंगे। तभी हम लोग class 9 hindi ए में chapter 9 sakhiyan avam shabad, जिसके रचयिता जो है ना कबीर हैं, उसके ncert question answer के solutions देखेंगे। तो सबसे पहले साखियों से शुरू करते हैं। तो देखिए प्रश्न एक है, मानसरोवर से कवि का क्या आशय है? तो इसका उत्तर होगा कि मानसरोवर से कवि का अभिप्राय मनुष्य के मन में स्थित हृदय रूपी तालाब से है, जिसमें स्वच्छ जल रूपी पवित्र विचार भरा है तथा हंस रूपी जीवात्मा भक्ति के द्वारा मुक्ति के लिए मोती चुगते हैं। इसमें कबीर जी बोल रहे हैं कि जो मानसरोवर है वो हमारे मन में स्थित होता है और इसकी कल्पना मानसरोवर जो कि कैलाश में है उस बड़े तालाब से वो कर रहे हैं और वो पवित्र विचार की तुलना स्वच्छ जल से साफ पानी से करते हैं तथा जीवात्मा, ये जो हमारे अंदर में आत्मा है, उसकी तुलना हंस के साथ करते हैं और मुक्ति के लिए वो भक्ति के मोतियों को उपयोगी मानते हैं। अब इसमें प्रश्न नंबर हम लोग दो देखेंगे। प्रश्न नंबर दो है, कवि ने सच्चे प्रेमी की क्या कसौटी बताई है? तो इसका उत्तर होगा कि सच्चे प्रेमी का मन विकारों से दूर और पवित्र होता है, जिसका असर मिलने वाले पर होता है। ऐसे प्रेमी के मिलने से सारे पाप धुल जाते हैं और सद्भावनाएं जाग जाती है। तो देखिए यहाँ पे कवि जो है ना वो सच्चे प्रेमी का अभिप्राय एक ऐसे व्यक्ति से निकालते हैं जिसका मन जो है ना एकदम पवित्र होता है और सभी प्रकार के विकारों से मुक्त होता है। जैसे कबीर भी एक सच्चे प्रेमी थे, साथ ही साथ मीराबाई हैं और गुरु नानक हैं और बाकी जो बड़े-बड़े संत महात्मा हैं, गौतम बुद्ध हैं, ये सब सच्चे प्रेमी थे। उनका हृदय जो है काफ़ी पवित्र था और जिनसे वो मिलते थे उनके ऊपर उनका गंभीर और गहरा असर होता था और मिलने वाले के मन में सद्भावनाएं आ जाती थीं और जो पाप है ना वो सारे पाप धुल जाते थे। इसमें प्रश्न तीन है, तीसरे दोहे में कवि ने किस प्रकार के ज्ञान को महत्व दिया है? तो इसका उत्तर होगा कि तीसरे दोहे में कवि ने अनुभव से प्राप्त आध्यात्मिक ज्ञान को महत्व दिया है। देखिए कवि का कहना है कि जो आप अनुभव से प्राप्त करते हैं वही ज्ञान सच्चा होता है। किसी के बताने पे या किसी के रटने पे कभी भी आपको आध्यात्मिक ज्ञान का प्राप्ति नहीं होगा। प्रश्न चार है कि संसार में सच्चा भक्त संत कौन कहलाता है? तो उत्तर होगा इसका कि संसार में सच्चा संत वही है जो जाति धर्म संप्रदाय तर्क वितर्क में पड़े बिना प्रभु की सच्ची भक्ति करता है। जो व्यक्ति खुद को श्रेष्ठ साबित करने की कोशिश करता है, चाहे जाति के द्वारा, धर्म के द्वारा, संप्रदाय के द्वारा या तर्क कुतर्क करके, वो कभी भी ईश्वर की सच्ची आराधना नहीं कर सकता और सच्ची भक्ति को प्राप्त नहीं कर सकता। इसीलिए कवि ने यहाँ पे सच्चा संत उसी को माना है जो किसी प्रकार के जोर जबरदस्ती या भेदभाव को स्वीकार नहीं करता है, उसी को सच्ची भक्ति प्राप्त होती है और प्रभु के दर्शन होते हैं। अब प्रश्न पाँच देखेंगे। इसमें प्रश्न पाँच है कि अंतिम दो दोहों के माध्यम से कबीर ने किस तरह की संकीर्णताओं की ओर संकेत किया है? उत्तर है कि अंतिम दो दोहों में कबीर ने निम्नलिखित संकीर्णताओं की ओर संकेत किया है। पहला है ऊंचे कुल में जन्मने की संकीर्णता, दूसरा है अपने मत धर्म को श्रेष्ठ मानने और दूसरे की निंदा करने की संकीर्णता। तो देखिए, हमारे मन में जन्म से ही अहंकार आ जाता है। हम सोचते हैं कि हम बड़े घर में पैदा हुए हैं या बड़े जाति में पैदा हुए हैं या हमारे माता पिता ऐसे हैं। तो इस प्रकार की संकीर्णता को कबीर ने इन दोहों में बताया है। साथ ही साथ हम केवल और केवल अपनी बातों को, अपने मत को, अपनी जाति को, अपने धर्म को, अपने कार्य को ही श्रेष्ठ मानते हैं और दूसरों की हम निंदा करते हैं। तो इस प्रकार की संकीर्णता के बारे में इन दोहों में कबीर ने बताया है। प्रश्न छः है, किसी भी व्यक्ति की पहचान उसके कुल से होती है या उसके कर्मों से? तर्क सहित उत्तर दीजिए। तो उत्तर है कि सभी मनुष्य जन्म से समान होते हैं, उसका कुल मानव निर्मित है, जबकि ईश्वर सबको एक समान पैदा करता है। कर्म के कारण ही मनुष्य अपनी पहचान बनाता है। सूर, कबीर, तुलसी सामान्य कुल में जन्मने के बाद भी महान बने, जबकि कंस, दुर्योधन, रावण ऊंचे कुल के होने के बावजूद अपने बुरे कर्मों के कारण निंदनीय हो गए। तो देखिए, जन्म का महत्व नहीं है, कर्म का महत्व है, यही कबीर जी का कहना है। अध्यात्म का महत्व है, आत्मज्ञान का महत्व है। आप अपने कर्मों को अच्छे करिए, कहीं पे भी जन्म हो, कितने भी गरीब हो, कितना भी कुल आपका कमज़ोर क्यों ना रहे, आप जो हैं श्रेष्ठ होंगे और जग में आपका नाम होगा। और यदि आप बड़े कुल में जन्म लेते हैं, उसके बाद भी आपका कर्म जो है ना उस कुल के अनुसार नहीं है, तो आप अपने कर्मों के कारण निंदा के पात्र बनेंगे, जग हंसाई के पात्र बनेंगे और संसार में आपका नाम नहीं हो पाएगा। अब प्रश्न सात देखते हैं। प्रश्न सात है कि काव्य सौंदर्य स्पष्ट कीजिए। हस्ती चढ़िए ज्ञान की सहज दुली डारी, स्वान रूप संसार है भूखंदे झकमारी। तो देखिए उत्तर होगा कि इस दोहे में कबीरदास जी ने ज्ञान को हाथी की उपमा तथा लोगों की प्रतिक्रिया को स्वान का भौंकना कहा है। इसमें निम्नलिखित काव्य सौंदर्य है। तो देखिए, इन पंक्तियों में कबीर जी का कहना है कि व्यक्ति को केवल ज्ञान मार्गी होना चाहिए, जहाँ पे भी ज्ञान मिले वहाँ पे बैठ जाना चाहिए, चाहे संसार आपको कुछ भी कहे, संसार के भूखने को या संसार के टोकने से आपको रुकना नहीं है, आपको केवल ज्ञान और अध्यात्म और आत्मज्ञान की प्राप्ति करते रहना है। अब देखिए इसके काव्य सौंदर्य देखते हैं। पहला है कि रूपक अलंकार का प्रयोग हुआ है, दूसरा है दोहा छंद का प्रयोग किया गया है, तीसरा है जो भाषा है ना वो सुधकड़ी है, सुधकड़ी भाषा का प्रयोग किया गया है। चौथा जो है हस्ती, स्वान, ज्ञान आदि तत्सम शब्दावली प्रयुक्त हैं। और पांचवा है यहाँ शास्त्रीय ज्ञान के स्थान पर सहज ज्ञान को महत्व दिया गया है।
अब हम लोग शब्द पे आ चुके हैं। तो प्रश्न आठ है कि मनुष्य ईश्वर को कहाँ कहाँ ढूंढता फिरता है। उत्तर है कि मनुष्य अपने धर्म और विवेक के अनुसार ईश्वर को मंदिर, मस्जिद, काबा, कैलाश जैसे पूजा स्थलों और धार्मिक स्थानों पर खोजता है। ईश्वर को योग साधना और संन्यास वैराग्य से भी पाने का प्रयास करता है। तो देखिए कबीर के अनुसार मनुष्य जो है ना, जिस धर्म में पैदा होता है और जिस प्रकार से उसका विवेक उसको समझाता है, तो ईश्वर की प्राप्ति के लिए वो मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा, गिरजाघर जाता है। साथ ही साथ वो तीर्थ स्थानों पे भी जाता है, जैसे कि काबा और कैलाश हैं, वहाँ पे वो खोजते रहता है। और इसके अलावा भी कई लोग ऐसे होते हैं जो ईश्वर को योग साधना के द्वारा, तप के द्वारा, त्याग के द्वारा, संन्यास के द्वारा, वैराग्य के द्वारा भी पाने का कोशिश करते हैं। अब अगला प्रश्न देखते हैं जो कि प्रश्न क्रमांक नौ है कि कबीर ने ईश्वर प्राप्ति के लिए किन प्रचलित विश्वासों का खंडन किया है। उत्तर है कि कबीर के अनुसार न तो ईश्वर मंदिर में है, न मस्जिद में है, न ही काबा और कैलाश के तीर्थ यात्रा में है। उनके अनुसार ईश्वर न कर्मकांड में, न योग साधना में, न ही वैराग्य में है। इन्हीं प्रचलित मान्यताओं का खंडन करते हुए कबीर ने इन्हें ढोंग माना है। तो देखिए कबीर के अनुसार ये सब मंदिर मस्जिद जो है ना, वो ईश्वर प्राप्ति के सही मार्ग नहीं है। न ही तीर्थ यात्रा करने से ही ईश्वर मिलते हैं, न ही किसी प्रकार के कर्म कांड करने से, न योग साधना करने से, न वैराग्य से, बल्कि सच्चे हृदय से ईश्वर को याद करने पे ही ईश्वर मिलते हैं। तो कबीर ने इन सारी ढोंगों को, इन सारी कर्मकांडों को खंडित किया है। अब प्रश्न दस देखते हैं। प्रश्न दस है कि कबीर ने ईश्वर को सब श्वासों की श्वास में क्यों कहा है? तो उत्तर होगा, सब श्वासों की श्वास में से कवि का अभिप्राय यह है कि ईश्वर कण कण में, क्षण क्षण में सर्वत्र व्याप्त है, प्रत्येक सांस में विद्यमान है और ईश्वर परमात्मा के अंश के रूप में आत्मा में मौजूद है। तो देखिए कबीर का अभिप्राय है कि ईश्वर जो है ना हर सांस में है, हर कहीं हर जगह जहाँ पे भी आप सोच सकते हैं वहाँ पे ईश्वर जो है ना विद्यमान है। और साथ ही साथ ईश्वर आपके अंदर में है, परमात्मा का अंश है वो, और आत्मा के रूप में हमेशा सर्वदा आपके अंदर में वो विद्यमान है। प्रश्न ग्यारह है, कबीर ने ज्ञान की आगमन की तुलना सामान्य हवा से न कर आंधी से क्यों की? उत्तर होगा, जिस प्रकार आंधी बहने से पेड़ पौधे घर द्वार उखड़ जाते हैं और यह प्रभाव सामान्य हवा से नहीं होता है, उसी प्रकार ज्ञान प्राप्त होने से मनुष्य के अंदर व्याप्त अज्ञानता का अंधेरा दूर हो जाता है। यह परिवर्तन आंधी की तरह एकाएक और पूरे वेग से होता है। अतः कबीर ने ज्ञान की आगमन की तुलना आंधी से की है। तो देखिए जिस प्रकार से आंधी आता है तो जो पुराने पेड़ पौधे होते हैं उखड़ जाते हैं और यह प्रभाव जो है ना काफ़ी तीव्र होता है आंधी के आने से, और सामान्य हवा जो है ना कभी भी ऐसा प्रभाव पैदा नहीं कर सकता। उसी प्रकार से जिस व्यक्ति के मन में सच्चा ज्ञान आ जाता है उसके अंदर से अज्ञानता जो है ना दूर हो जाता है और यह परिवर्तन जो है ना काफ़ी तेज़ी से होता है। उसके व्यक्ति, उस व्यक्ति का जो प्रभाव है उसके बाद दूसरा हो जाता है।
प्रश्न बारह है कि ज्ञान की आंधी का भक्त के जीवन पर क्या प्रभाव पड़ता है? उत्तर है कि ज्ञान की आंधी का भक्त के जीवन पर निम्नलिखित प्रभाव पड़ता है। पहला, इससे सारी शंकाएं और अज्ञानता का नाश हो जाता है। दूसरा, मनुष्य सांसारिक माया मोह के बंधन से मुक्त हो जाता है। तीसरा, मन पवित्र एवं निस्वार्थी होकर प्रभु भक्ति में लीन हो जाता है। तो देखिए, जब ज्ञान की आंधी या सच्चा ज्ञान भक्त पे आता है और तो उसका जीवन जो है ना पूर्ण रूप से बदल जाता है। जैसे कि उसके अंदर से अज्ञानता का नाश होना और सारी की सारी शंकाएं, जो प्रश्न उसके अंदर में उठते हैं, जो हिचक होता है, जो विडंबना रहता है, वो दूर हो जाता है। साथ ही साथ जो मनुष्य है ना, वो सांसारिक माया मोह के बंधन से मुक्त होकर केवल केवल ईश्वरीय भक्ति में लीन हो जाता है और मन से उसका आलोकित पवित्रता बाहर निकलने लगता है और जो पूर्ण रूप से है ना निस्वार्थी हो जाता है। प्रश्न तेरह है, भाव स्पष्ट कीजिए। इसमें कहा है, हिति चित्त की द्वै तुंदी गिरौनी मोह बलिंडा टूटा। तो उत्तर होगा कि ज्ञान के आंधी ने स्वार्थ तथा मोह रूपी दो खंभों को गिराकर समाप्त कर दिया है तथा कामना रूपी छत को उड़ाकर चित्त को निर्मल कर दिया। तो देखिए, यहाँ पे कवि कह रहे हैं कि जब ज्ञान की आंधी आती है तो जो स्वार्थ है ना, उसके जारे सारे जो खंभे होते हैं वो गिर जाते हैं और जो कामना होता है उसका छत जो है ना उड़ जाता है और चित्त जो है ना वो निर्मल हो जाता है। अब इसमें खा देखिए, आंधी पीछे जो जल बूठा प्रेम हरि जन भीना। उत्तर होगा कि ज्ञान रूपी आंधी के बाद भक्ति रूपी जल की वर्षा हुई, जिसके प्रेम में हरि के सब भक्त भीग गए और ज्ञान प्राप्त के बाद, ज्ञान प्राप्ति के बाद मन शुद्ध हो जाता है। यहाँ पे देखिए कवि कह रहे हैं कि जब ज्ञान की आंधी आती है तो उसके बाद जिस प्रकार से नॉर्मल आंधी होता है तो वर्षा होता है, उसी प्रकार से ज्ञान की आंधी के बाद भक्ति रूपी जल की वर्षा होती है और उसका प्रेम जो है ना इतना गहरा होता है कि हरि के सब भक्त जिस प्रकार से लोग बारिश में भीग जाते हैं तो इस भक्ति में भीग जाते हैं, अर्थात ज्ञान प्राप्ति के बाद मन जो है ना शुद्ध हो जाता है। इसके बाद हम लोग रचना और अभिव्यक्ति देखते हैं। तो प्रश्न चौदह है कि संकलित साखियों एवं पदों के आधार पर कवि के धार्मिक और सांप्रदायिक सद्भाव संबंधी विचारों पर प्रकाश डालिए। इसका उत्तर है कि कबीरदास जी ने अपने विचारों द्वारा हर एक मनुष्य को किसी एक मत, संप्रदाय, धर्म आदि में न पड़ने की सलाह दी है। उन्होंने हिंदू मुस्लिम एकता का समर्थन किया और धार्मिक कुप्रथाओं का विरोध किया है। उनके अनुसार ईश्वर मंदिर मस्जिद में नहीं होते, बल्कि मनुष्य की आत्मा में व्याप्त हैं। मनुष्य को चाहिए कि वह निस्वार्थ भाव से प्रभु की आराधना करे। तो देखिए, कबीरदास जी का कहना है कि मनुष्य को न अपने विचारों का उपयोग करना चाहिए, अपने विचार के द्वारा, अपने स्व विवेक से, अपने आत्मज्ञान से ही ईश्वर प्रगति का मार्ग जो है ना तलाशना चाहिए। बाकी जो मत संप्रदाय, धर्म और जो कर्म कांड है, मंदिर मस्जिद हैं, इनसे जो है ना ईश्वर आपको कभी नहीं मिलेंगे, क्योंकि ईश्वर जो है ना सर्वत्र व्याप्त हैं और वो हमेशा आपके अंतरात्मा में है और परमात्मा के अंश के रूप में है। इसीलिए हमको उनकी आराधना जो है ना बिना किसी लालच के निस्वार्थ भाव से करना चाहिए।
भाषा अध्ययन में प्रश्न पंद्रह है, निम्नलिखित शब्दों के तत्सम रूप लिखिए। पखापखी, अनत, जोग, जुगति, बैराग, निरपक। तो देखिए पखापखी का तत्सम होगा पक्ष विपक्ष, अनत का होगा अन्यत्र, जोग का होगा योग, जुगति का युक्ति, बैराग का होगा वैराग्य और निरपक्ष का होगा निष्पक्ष।